असलाम अलेकुम वेलकम बैक टू मैं चैनल मैं हुई आसमीन और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ हरे मटर के एकदम टेस्टी और बिल्कुल नई रेसिपी जिसे खा के आपको बिल्कुल मज़ा आ जाना है बहुत ही जादा आसान रेसिपी जो घर में मौजुद सामन से जाती है तो चलिए देख लेते हैं इसे हमें बनाना कैसे है सबसे पहले यहां मैंने मटर ले ली हूँ यह पास्तो ग्राम मटर है इसे हमें अच्छे से वाश करना है वाश करने के बार इसे हमें ग्राइंड करना है इसमें मैंने कुछ हरी मिर्चे आइड की हूँ हरी के से हमें से पीषना है दर्दरासा और जादा इसे न पीषे इसका पेस्ट बिल्कुल ना मना अब यहां हम एक पैन ले ले लेंगे इसमें मैंने एक छोटा चमबच ऑईल एड की हूँ आदा छोटा चमबच मैंने इसमें जीरा एड की हूँ जीरा को 10-20 सेकिंड के लिए फ् इसके बाद हमने मटर को ग्राइंड करके रखा था वह इसमें एड कर देंगे पूरे मटर इसके बाद इसमें कुछ ड्राय मसाले जाहेंगे इसमें नमक आड करना है टेस्के असाब से हल्का से इसमें हल्दी पॉडर जाएगा आदा छोटे चमबच की पराबर इसमें ताके लेमान का जूस में पख जाए कच्छा ना रहा है उसके बाद यहां पर आप इसे टेस्ट कर ले आपको जो भी लगता है नमाग मुच्छे एक्जेस करने आप कर सकते हो उसके बाद इसमें हम दो चमाच कॉन फ्लार एड कर रहें छोटे वाले दो चमाच बाइंडिंग करने के लिए इससे आप देख रहें जैसे हमने कॉन फ्लार एड करके से मिक्स किया तो एक केसा हमारा मिक्स्टर चूए वह एकट्टा होने लगा है तो हमारे टिकिया एन बहुत अच्छी बनेगी अब इसमें हमने थोड़ा सा हराधनिया एड कि बारी बारी कट करके और थ चीज पकाते हैं इसका बरताण चेंज करना बहुत ज़रूरी नहीं तो जो कुकिंग का प्रेसे से चालू ही रहता है हमारी रेसिपी ओफोख जाती है अब यहां मैंने तीन आलू ली हूं इसे मैं अच्छी से बॉइल कर ली हूं इन्हां हमारे अलू बहुत अच्छी से मै करके आदा चोटा चमबा जिसमें काली मिर्ची का पाउडर खोड़ा से इसमें गरम मसाला पाउडर और हल्का सा हल्डी पाउडर चाहेगा कलर के लिए सबी चीज से आड करने के बार इसे हम बहुत अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे इसमें अभी हमने कोई भी तीखे प ड़ी है इसे अब हम साईड में रख देते हैं अब यहाँ मैने बेसाान धी हूँ इसमें bis quello मिच्छ मसाला ऐड करेंगे हाट के थोड़ा से इसमें हर्दी पाउडर चाहेगा कलर के लिए हलका सफ गरम मसाला पाउडर आड करेंगी और हलका से माटा सै लाल मिर्ची में औच्छी लगती हाराध्मिया Penine करने ।िसमें अब हम थोड़ा थोड़ा पानिया एट कर आप पानिया ऐट करते चाहेंगे इससका । ले और भूंजादा पतलाfinder चाहिए और लाधे में चाहिए प्रट कर आपेर, साथ दो मुल्टा मुला ही तिक्या वार क्वाת चप्टी चप्टी टिक्या बनाना है मतलब पत्ली पत्ली सी बहुत जादा मोटी दे इस तरीके की और यह हमारे टिक्या बिल्कुल रेडी है इक्या की साइज भी यहां में बहुत ज़ादा बड़ी नहीं लेना है छोटी ही लेना है तो आप इसके पर दो परता है एक आलू की और एक बेसन की तो इजे टिक्या है हमारी आटोमेटिकली बड़ी हो जाएगी इस तरीके से हमें आलू का थोड़ा सा मिक्षर लेके हाथ पे अच्छे से फ्लैट करना है उसके पर इसे टिक्किया को रखेगे और थोड़ा सा मिक्षर उपर से लगा के इस तरीके से इसे कवर कर देगे इसलिए हमें आलू का जो मिक्ष्टर है यहां पर सॉफ्टी छीए रहता है आलू का मिक्ष्टर हमारा का सॉफ्ट हो करना तो आप चीज़ भी शेप में इसे ढालना चाहोगे तो यह अराम से ढाल जाएगा यहां मैंने इसे राउंड शेप में बनाई हैं और यहां हमारे टिक्या बनके बिल्कुल रेडी है देख सकते हैं आप देखने में कितनी सुन्दर लग रहे हैं इसी तरीके से हम सारे टिक्या को बनाके रेडी कर लेगे यह हमारे टिक्या बिल्कुल रेडी है अब इसे हमें फ्राय करना है पहले हम इसे बेसन में इस तरीके से कोट करेंगे और इसे हमें मीडियम गरम ओईल में एड़ करना है टिक्या फ्राय करने के लिए हमें पहले से ओईल गरम करके रखी हूँ यह मीडियम होट ओईल है सारे टिक्या इस तरीके से थोड़ा सेफटी के साथ एड़ करते जाएंगे और इसे हमें मीडियम हाई फ्लेम पर ही फ्राइ करना है क्यूंकि हमारी सारी चीज़ें यहां पर पकी हुए हमें कुछ भी पकाना नहीं है हमारी टिक्या को फ्राइ होते हुए एक दौ मिनिट हो चुके है एब हम इनकी साथे चेंज कर देंगे और दूसरी साथ से भी हम इसे अच्छे से फ्राइ कर लेंगे मैंने इनकी यहाँ पर दो बार साइडे चेंज की हूँ ताकि यह अच्छी क्रिस्पी फ्राय हो हो हाँ इन्हें फ्राय होते हुए एक टोटल 4-5 मिनिट का ही वक्त लगा है और यह हमारी गर्मा गरम से टिक्या बिल्कुल फ्राय हो चुकी है इस तरीके से इसका तेल निधार दे हो है आँ निकाल लेंगे और इसे पेबर टावल पर रग देंगे ताकि जो भी एक्स्टा ओल रहेगा वो पेबर टावल एबसर्प कर लेगा और यह से यह प्रोसेसे हम सारे टिक्या को फ्राय करके रेडि कर लेगे यहां आमारी सारे टिक्या फ्राय होके बिल्कुल रेडी है इसे आप गर्मगल सर्फ करें सौस के साथ यहारी चट्नी के साथ जिसे के साथ भी आपको अच्छा लगता है यहां मैं आपको एक टिक्या कट करके भी दिखाती हूँ यह उपर से एक दम क्रिस्पी है और अंदस एकदम सॉफ्ट है और इसकी सभी लायर का अपना एक आलागी मज़ा है देख सकते आप देखने में कितनी जादा टेस्टी और यम्मी लगी है तो प्लीज स्टैसिपी को ड्राय ज़रूर करें आपको रेसी पे अच्छी लगती है तो प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब